ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव, जय शिव शंभो। वो लोग हैं जो आपका बुरा चाहते हैं और उन बुरे लोगों के बीच आप इस तरह से फंसे हुए हैं कि उन्हें अच्छा और बुरा आप ये दोनों नहीं समझ पा रहे हो। तो कौन लोग हैं जो आपका बुरा चाहते हैं? यह बात मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि बहुत सारे जातक जब अपने जीवन की यात्रा में इस तरह की परेशानियों में, उलझनों में फंस जाते हैं और ऐसे लोग जो उनका बुरा चाहते हैं उन्हें पता ही नहीं होता है ये हमारा बुरा चाह रहे हैं, और उसके बाद वो हमारे साथ बहुत सी चीजें लाइफ में बुरी होती है, हमें समझ भी नहीं आती है और हम धीरे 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 एक नेगेटिविटी की ओर बढ़ जाते हैं। अंत में जब हमें सच पता लगता है तब बहुत देर हो जाती है। ये वीडियो बनाने का उद्देश्य सिर्फ इतना सा है क्योंकि कौन से ग्रहों के कारण हमें ऐसे लोग मिलते हैं जो हमारा बुरा चाहते हैं, जो लोग हमारे साथ मिसबिहेव करते हैं, जो लोग हमारे इमोशन के साथ खेलते हैं, जो लोग हमारे जीवन में कठिनाइयां देकर चले जाते हैं। तो हमें जानने की आवश्यकता है वो कौन लोग हैं, पहली बात यह। दूसरा यह भी जानना है कि किन ग्रहों के कारण हमारे जीवन में इस तरह के लोगों का आगमन होता है। और तीसरी बात है कि अगर ऐसे लोग हमारे जीवन में हैं तो कैसे पहचाने कि यह लोग वही हैं। और चौथा, क्या इसका उपाय है, ऐसे लोगों से हम कैसे दूरी बना के रखें कि जीवन में इस तरह की परेशानियां नहीं हमें कभी आए। दोस्तों, ये सभी बातें जानने के लिए यह वीडियो आप अंत तक देखें और अपनी खुद की मदद करें। ये वीडियो बनाने का उद्देश्य इतना ही है कि आप खुद की मदद कर पाएं और आप एक गुमराह हुए व्यक्ति, आप एक इस तरह के लोगों में फंसे हुए व्यक्ति न बन जाए जो कि बाद में खुद पर पश्चाताप आपको हो। यह सब चीजें होती है बृहस्पति और गुरु की युति से, जिसे चांडाल दोष भी कहते हैं। और गुरु और बृहस्पति की युति से जीवन में बहुत सारे स्ट्रगल एक व्यक्ति के जीवन में उसे झेलना पड़ता है। कुल मिलाकर वो खुद के डिसीजन नहीं ले पाता कि मुझे क्या निर्णय लेना चाहिए, और जो निर्णय देने वाले लोग हैं वो भी इतने परिपक्व नहीं है। हमने तो बस सिर्फ कारवां बनता गया, चलते गए और बस चीजें होती गई। तो ऐसी किसी भी परिस्थितियों में मूल रूप से कुछ संकेतों को समझने की आवश्यकता है। सबसे पहली बात है कि क्या आप जिन लोगों के साथ हैं वो झूठ बोलते हैं बार बार। बार बार अगर कोई व्यक्ति झूठ बोल रहा है तो डेफिनेटली वो आपसे भी झूठ बोलेगा और भविष्य में बहुत सारी चीजें प्लस और माइनस आपकी लाइफ में हो सकती है, खासकर माइनस। दूसरा होता है कि ऐसे लोग जो स्वार्थी हो, जो अपना ही भला चाहते हैं, बस उन्हें कुछ भी हो जाए, उन्हें आपसे कोई लेना देना नहीं है, वो अपना ही स्वार्थ चाहते हैं। और ऐसे जातक जो होते हैं वो बनने में, दिखने में बहुत अच्छे होते हैं, वो अपना स्वार्थ पूरा करना चाहते हैं, जहां उनका स्वार्थ पूरा हुआ वो आगे बढ़ जाते हैं। ऐसे लोग बहरूपीय स्वरूप में होता है, जो ओरिजिनल उनका व्यवहार होता है वो ढका हुआ रहता है और वो दूर से बाहर से एक झूठ आपको परोसते हैं। तो यहां पर सिर्फ इतना सा समझ सकते हैं कि क्या वो व्यक्ति कितना सच बोल रहा है, क्योंकि सच हमेशा सच होता है, सच हमेशा सच होता है। इस बात को आप समझे कि सच कभी भी कोई व्यक्ति काट नहीं सकता।
तो समझे, सुने, जितना आप सुनेंगे उतना ज्यादा आप डीप ऑब्जर्वेशन कर पाएंगे और डीप ऑब्जर्वेशन आप तभी कर पाएंगे जब आप अपने गुरु मंत्र का जप करेंगे, क्योंकि बृहस्पति तब तक आपको वो पावर नहीं देगा जब तक आप अपने गुरु मंत्र का जप नहीं करेंगे। क्रिएट सम बहुत ज्यादा पॉजिटिव एनर्जी हमारी क्रिएट होती है, वो होती है गुरु मंत्र के जप से। अगर नहीं है कोई मंत्र, नमः शिवाय मंत्र का जाप आप अवश्य रूप से करें, उससे भी आपको बहुत फायदा होगा। चौथा और मूल बात है कि बजरंग बाण का नियमित पाठ करें। बजरंग बाण का जो जो जातक पाठ करते हैं उनसे ये जो लोग जो उनका बुरा चाहते हैं, जो लोग उनको खुश नहीं देखना चाहते हैं, ऐसे लोग स्वाभाविक रूप से भगवान बजरंगबली उन्हें दूर कर देते हैं। आपको पता भी नहीं लगेगा और ऐसे लोग अपने आप ही अपने कर्मों से ही वो दूर हो जाते हैं और आपका जीवन खुशहाली से भर जाता है। पांचवी बात है कि किसी व्यक्ति की मदद अवश्य रूप से करें, लेकिन मदद की भी एक लिमिट होती है, लिमिट से ज्यादा मदद नहीं करना है। ये बात खुद को समझा लें। बार बार धोखा हो रहा है, बार बार छल कपट हो रहा है, लेकिन उसके बाद भी यह आदतें आपकी राशि के जातक की नहीं सुधर रही है और इस वजह से आपके लिए आने वाले समय में बड़ी समस्या हो सकती है। मदद उतनी ही करें जितने में वो चल पाए। आप उंगली पकड़कर उसे मंजिल तक मत पहुंचाए, सिर्फ रास्ता बता दे, इतनी मदद करें, वो काफी है। अब रही बात कि ये सब राहु और बृहस्पति की वजह से होता है। बृहस्पति तो मूल रूप से देवगुरु हैं, तो वो आपको हमेशा सकारात्मकता के लिए पुश करते हैं, लेकिन राहु एक ऐसा ग्रह है जो भ्रमित कर देता है, जो व्यक्ति को दुखी देखना चाहता है, जो व्यक्ति को हमेशा मन और मानसिक रूप से तनाव में देखना चाहता है। ये राहु की एक नैसर्गिक स्वभाव है। ऐसा नहीं कि राहु नकारात्मक ही प्रभाव देता है, बहुत से पॉजिटिव प्रभाव भी देता है, लेकिन इस तरह की जिस भी व्यक्ति के साथ सिचुएशन होती है तो राहु और बृहस्पति का इम्पैक्ट ही देखा गया है, जो मेरा निजी अनुभव है वो उससे मैं ये बातें आपको बता रहा हूँ। अब इन सभी बातों में एक मूल बात यहाँ भी है कि आप बृहस्पति में बृहस्पति देव के जप भी करवा सकते हैं, अपने गुरु मंत्र का जप स्वयं कर सकते हैं, साथ ही साथ बजरंग बाण जो मैंने बताया उसका भी पाठ करना चाहिए। तो ये उपाय है कि आप इस तरह की चीजों से आप हमेशा बाहर रहेंगे। जो लोग बार बार झूठ बोलते हैं, जो लोग बार बार लोगों के साथ न्यायिक नहीं है, जो लोगों के साथ न्याय नहीं कर रहे, वो आने वाले समय में आपके साथ भी अन्याय कर सकते हैं। तीसरा, जिन लोगों की नीयत साफ नहीं, जो महिलाओं का सम्मान नहीं करता, महिलाओं को गलत निगाहों से देखता है, वो व्यक्ति की जिस व्यक्ति की नीयत साफ नहीं होती वहां पर ना माँ लक्ष्मी का वास होता है और ऐसे लोग कभी भी सुखी नहीं रह पाते। तो ये जो लोग जिनकी नीयत साफ नहीं होती, इनसे हमें कीप डिस्टेंसिंग, दूरी बनाकर रखें, इस बात को आप समझ लें। चौथा और मूल बात है कि कोई व्यक्ति बहुत ज्यादा मीठा है, मीठा मतलब बहुत ज्यादा मीठी मीठी बातें करता है, वो एक्चुअल में वैसा है या नहीं, इस बात को थोड़ा सा ऑब्जर्वेशन के बाद दे, क्योंकि यही राहु की एक खासियत होती है, बहरूपिया स्वरूप, जो मैंने आपको पहले भी बताया। तो ये कुछ बातें थी जो मैंने आपसे शेयर की। और रही बात कि बहुत सारे बच्चे हैं जो टीनेजर्स होते हैं, बहुत सारे बच्चे जिनकी उम्र कम है, 20-22 साल है, और वो किसी प्रेम प्रसंग में या किसी चीज़ में सही से चीज़ों को ऑब्जर्वेशन नहीं कर पाते, मैं उन सभी से एक निवेदन करना चाहता हूँ कि ऐसी स्थिति में राहु और बृहस्पति बहुत ज़्यादा एक्टिव होते हैं, खासकर राहु, तो आप हमेशा चीज़ों को प्रैक्टिकल तौर पर सोचें, न कि भावनात्मक रूप से सोचें, क्योंकि राहु जो है भावनात्मक ब्रेकडाउन कर देता है, मतलब भावनात्मक रूप से व्यक्ति को ब्रेक कर देता है। बस वो एक ही गोले में बार-बार सोचा करता है, वही चीजें सोचा करता है और उस वजह से उसकी परेशानियां आने वाले समय में बढ़ सकती है। इसलिए अपने अनुभवी व्यक्ति, अपने पेरेंट्स, जो भी लोग आपके गाइड करने वाले लोग हैं, उनकी बात को समझे, सोचे, उस पर ऑब्जर्वेशन करें, आपको सही रास्ता मिलेगा। ये बात भी आप समझ लें। अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो या कुछ भी आपको, आपके लिए कुछ अच्छी बात लगी हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना ताकि इसी तरह के अच्छे वीडियो आपको आने वाले समय में हमेशा मिलते रहें। और एक और निवेदन है कि अगर चाहते हैं अपनी कुंडली का विश्लेषण आप हमसे करवाना, किसी भी इस तरह की परिस्थितियों में आप हैं तो जरूर आप अपने व्हाट्सएप पर अपॉइंटमेंट लेकर हमसे बात कर रहे हैं। उसका फीस शुल्क लागू है दोस्तों। जो भी हमसे आपकी मदद हो पाएगी अवश्य रूप से हम आपकी मदद करेंगे। और साथ ही साथ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट्स में भोलेनाथ का नाम जरूर लिखें और वीडियो आपको कैसा लगा यह बताना मत भूलना दोस्तों, क्योंकि ये बहुत ही मेहनत से, बहुत ही डीप रिसर्च के बाद मैंने ये बातें आपको बताई है। इन बातों को थोड़ा सा समझेंगे तो आपकी लाइफ में एक पॉजिटिव चेंज जरूर आएगा। तो ओम नमः शिवाय का जप करते रहे, हमेशा मुस्कुराते रहे, बिल्कुल अपने भोलेनाथ का जप करें। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव।